नमस्कार दोस्तों, पंज रुष्य ग्लासेस में आपका स्वारा है। आप जब मुझ के पुस्तक और उनके लेक़े का ध्यन करेंगे। और देखेंगे कि कौन कौन सी पुस्तक हमारी परिक्षा के लिए महत्पूर है। तो सुरू करते हैं, पुस्तक रून के लेकाक, पहिरी पुस्तक है सबका साथ सबका रुकास, और यह नार आपको मालू है किस का है मानुझे प्रदार मंत्री, स्री नरेंद्र मोधी जी का, तो इसके लेका कोन है, नरेंद्र मोधी, नेक्स्ट है अंडॉंटेट, सेविंग दा आइडिया अफ इंडिया, पी चितंबरम इसके लेखक है, गॉड अफ सिन, उसी नौर मजुम्दा, इसके लेखक है, We are displaced मलाला यूसुफ जाई जिनको सांती नोबल पुष्का रूला था, पाकिस्तान की एक बच्ची है जिसको सांती की सांती नोबल पुष्का रूला था, उसकी पुष्क है, We are displaced. मलाला यूसुफ जाई बेसरम, तस्लीमा नस्रीन के पुस्तक है, मिल्कमेन एनावर्ण्स के पुस्तक है, वह फैमस रुक है यह एनावर्ण्स के मिल्कमेन, हिट रिफ्रेश, सत्या नाडेला की यह बुक है, लोग तंतर के सुर ये माननी राष्टपती सिरी डामनात कोविंद जी के बाश्वां का संग रहे है फ्री हिट सुप्रिदादास योगा एंड माइन्फुलनेस मानसी कुलाटी के पुस्तक ये बार लाइट माइकल उंतान दिजे की पुस्तक ये चेजिंग इंडिया मनमौहन सिंग के पुस्तक है होमफाया कामिला शंसी की पुष्थक है 281 & Beyond यह क्रिकेटर बीवीएस लक्षमा और आरकोसिक की पुष्थक है जब उन्हें आश्ट्रिय लेकिराब तो उसे क्या सिर्थ मनाए थे उस पर आधा है तो पुष्थक है 281 & Beyond बिवियस लक्ष्वा और आर्कोसिक की पुस्ता है दा गर्व इन रूम वन जिरो फाइब चेतन वगत का यह उपनियास है पुस्ता के और यह चेतन वगत इसके लेकर है दीपा करमाकर दा स्मॉल वर्डर और इसके जो राइटर है वो तीन राइटर है विश्वेशोर नंदी, दिगविजे सिंधेव और विमल मौहन तीन इसके राइटर है पुस्ता के दीपा करमाकर दा स्मॉल वर्डर नेक्स्ट है दा पेरडॉक्सियल प्राइम मिनिस्टर सशी थरूर की यह पुस्ता के नेक्स्ट पुस्ता के इंडिया एहेड दो हजार पच्चिस एंड बियोंड विमल जालान जो कि हमारे गवर्णर रहे थे आरवी आई के उनकी पुस्ता के मुविंग ओन मुविंग फॉरवर्ड एयर इन ओफिस एम बैंक के यह नाइडर के पुस्ता के इसके सुवह साम की दूब पुस्तप है सुवह साम की दूब नेक्स्ट है धक्ह रिजयanno येर्ज्ट यह नाइटीं नाइटीनन डींटीं स्क्स टू थाउजन टने पुस्ततित्यक है ।ào यह कुछ मेहटउण पुस्तक है जो मैंने आपको बताई इसको नोट कर लीजेगा नेक्स्ट वीडियो में आपको और भी अपनी जीके से समध्दित प्रश्ण मिलते रहेंगे तब तक के लिए आम मुझा अनुमत ही दीजिए धन्यवाद